सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Facts With Amit pathak में। मंकीपॉक्स को लेकर अलर्ट जारी किया गया है और उत्तर प्रदेश में आज इसकी गाइडलाइन भी बनाई जाएगी। वहीं कोरोना का अपडेट भी सामने आ चुका है, लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में। तो ये दो इंपॉर्टेंट जानकारी है जो आपके साथ शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे टाइटल देख लीजिए, मंकीपॉक्स को लेकर अलर्ट है। मंकीपॉक्स को लेकर यूपी में अलर्ट जारी किया गया है, स्वास्थ्य विभाग आज जारी करेगा गाइडलाइन। जी हाँ दोस्तों, अठारह जुलाई का ये लेटेस्ट अपडेट है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। दरअसल प्रदेश में मंकीपॉक्स को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने सीमावर्ती जिलों में विशेष निगरानी के निर्देश भी दिए हैं। स्वास्थ्य महानिदेशालय इस संबंध में सोमवार को गाइडलाइन भी जारी करेगा। करीब चार माह से दुनिया भर में मंकीपॉक्स के मरीज मिल रहे हैं और बीते दिनों केरल में भी मंकीपॉक्स का मरीज मिलने के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों को सतर्कता के निर्देश दिए हैं। आपको बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने सभी सीएमओ को लक्षण वाले मरीजों की जानकारी देने और सैंपल कलेक्शन की तैयारी रखने के निर्देश दिए हैं। यह भी निर्देश दिया गया है कि जहां भी विदेशी यात्रा से कोई लौटा हो उसे अन्य लोगों से अलग रहने को कहा जाए। यदि विदेश से लौटने वालों में लक्षण है तो उसकी तत्काल जांच कराई जाए। यदि विदेश यात्रा से लौटने वाला व्यक्ति मंकी पॉक्स संक्रमित किसी मरीज के संपर्क में आया है तो उसमें लक्षण है तो उसे तत्काल आइसोलेट भी किया जाए। मंकी पॉक्स प्रभावित देशों से लौटने वालों में इक्कीस दिन तक के लिए निगरानी रखा जाएगा और जिला अस्पतालों के सभी सीएससी और पीएचसी में सैंपल कलेक्शन की व्यवस्था होगी। आशा और एएनएम कार्यकर्ताओं को भी लक्षण की जानकारी देने के निर्देश दिए गए हैं। तो मंकी पॉक्स के मरीज बीते चार महीनों से सभी देशों में पाए जा रहे हैं और केरल में भी पाया गया। बुखार के साथ शरीर पर पड़ जाते हैं चकत्ते, ये कारण है और ये इसके लक्षण है। लोहिया संस्थान के मेडिसिन विभागाध्यक्ष डॉक्टर विक्रम सिंह ने बताया कि मंकी पॉक्स संक्रमित व्यक्ति को बुखार के साथ शरीर पर चकत्ते पड़ जाते हैं। यह वायरस कटी फटी त्वचा और सांस नली या फिर म्यूकोसा यानी आंख, नाक और मुंह के सहारे शरीर में प्रवेश करता है। यह जानवरों से मानव में भी हो सकता है और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भी फैल सकता है। यही कारण है कि यह भी एक तरह से बहुत घातक साबित होने वाला है। और आपको बता दें, कोरोना का भी लेटेस्ट अपडेट सामने आ चुका है। जी हां, उत्तर प्रदेश में बीते चौबीस घंटे में चार सौ ग्यारह कोरोना संक्रमित मिले हैं, तीन सौ बासठ लोग स्वस्थ हुए हैं। फिलहाल तो इस पर रोकथाम जारी है। जिलेवार संक्रमण की रफ्तार भी आपको हम दिखाएंगे। दरअसल लगातार केसेस उत्तर प्रदेश में कोरोना के भी बढ़ते जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग लगातार सभी लोगों से सावधानी बरतने का व टीका लगवाने की अपील कर रहा है। और अठारह साल के अगर आप हो चुके हैं या उससे ज्यादा की उम्र के हैं, बूस्टर डोज सरकार फ्री में लगवा रही है, जाके आप लगवा सकते हैं। यहाँ पे बाकी आप देख सकते हैं, लखनऊ में बीते चौबीस घंटे में अट्ठासी मरीज मिले हैं तो अड़सठ लोग डिस्चार्ज भी हुए हैं। नोएडा में भी तैंतीस मरीज अगर मिले हैं तो पचपन मरीज स्वस्थ हुए हैं। इस पर किसी न किसी प्रकार से रोकथाम जारी है। तो एक अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। सो I hope आपको ये पसंद आया होगा। ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।